आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, statement is no kite is a slate, no jug is a slate, some jugs, jugs are ropes and conclusion is some ropes are slate, some ropes are not slate, no kite is a jug, some jug are kite. सबसे पहले हम डायग्राम ड्रॉ करते हैं। No kite is a slate, कोई भी kite slate नहीं है। No jug is a slate, कोई भी जग स्लेट नहीं है। Then some jugs are ropes, some jugs are ropes. अब हम डायग्राम में कंप्लीट करें। No kite is a slate, ये kite है हमारा, इसकी दुश्मनी किससे है? स्लेट से, S L A T E. Then no slate is a, no jug is a slate, slate की दुश्मनी किससे है? जग से, जे यू जी। देन कहा है सम जग्स आर रोप्स, सौ कुछ जग क्या है? रोप है, आर ओ पी ई एस। अब हम सबसे पहले क्या करें, हम डायग्राम को कंक्लूजन से चेक करें कि कौन सा हमारा सही आ रहा है और कौन सा गलत आ रहा है। तो सबसे पहले ध्यान से देखिए, वन क्या कहता है, सम रोप आर स्लेट, क्या कुछ रोप स्लेट है? नहीं, ये तो दोनों बहुत दूर दूर है, उनकी क्या है, नेगेटिव की दुश्मनी है, तो गलत। Some ropes are not slate, ropes का कुछ पोर्शन स्लेट नहीं है, बिल्कुल सही। रोप का ये वाला पोर्शन जो सम पोर्शन है वो स्लेट नहीं है, तो ये right. No kite is a jug, kite और जग की दुश्मनी है तो नहीं, kite की किससे थी? स्लेट से थी, पर जग से नहीं थी, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। सम जग आर kite, क्या जग और kite आपस में क्रॉस्ड है? नहीं, तो हमारा सेकेंड सही आ रहा है। देन थर्ड और फोर्थ को ध्यान से देखिए, kite जग kite जग, मतलब यहाँ इधर और लग सकता है, नहीं भी लग सकता है, क्योंकि सब्जेक्ट प्रेडिकेट सेम है। तीन कंडीशन होती है, सब्जेक्ट प्रेडिकेट सेम हाँ है, चेक करते समय दोनों गलत हाँ है, और एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव होना, ऊपर वाला नेगेटिव नीचे वाला पॉजिटिव है, मतलब क्या होगा, आंसर होगा only two and either third or fourth follow, either third or fourth follow, third or fourth follow. कहाँ है ऐसा? ऑप्शन नंबर बी में, सो बीस करें।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।